शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं।
चार आर्य सत्य हैं और इन सभी को अलग-अलग भागों में बांटा गया है। जैसे कि पहले दुख आर्य सत्य को चार भागों में बांटा गया, नित्य, दुख, शून्यता और निरात्म। तो बिना हेतु से कोई चीज उत्पन्न नहीं हो सकती है... कोई भी चीज अगर उत्पन्न होती है तो वो हेतु से ही उत्पन्न होती है... हेतु का मतलब है जो परिवर्तनकारी हो, जिसके कारण उसमें कोई फल उत्पन्न हो सके। तो इस तो इस प्रकार के हेतु की आवश्यकता होती है... तो ये एक दूसरे पर निर्भर होने के कारण ही उत्पन्न होते हैं। प्रमाणवर्तका के अनुसार जो भी ये संसार है बिना हेतु से उत्पन्न नहीं हुई है। कोई वजह है जिसकी वजह से सभी अस्तित्व में आते हैं। कोई भी चीज नित्य से उत्पन्न नहीं होती। कोई भी अगर अस्तित्व में आएगा तो उसके हेतु की आवश्यकता होती है। अगर आप चाहो कि नित्य से उत्पन्न हो जाए तो यह संभव नहीं है। आसंग ने कहा कि हेतुओं से ही सभी चीजें बनती हैं और बनी होती हैं। बिना हेतु के कोई भी उत्पन्न नहीं होता। जैसे कि फल की भी अगर उत्पत्ति होती है तो उसके पहले उसके पौधों या बीज की उत्पत्ति हुई होती है। बिना बीज या बिना हेतु के किसी फल की उत्पत्ति या प्राप्ति नहीं हो सकती। इसके बाद आता है प्रादुर्भाव। इस संसार में जो भी प्राणी हैं, कोई भी नहीं चाहता कि उसे दुख की प्राप्ति हो। सभी सुख की कामना करते हैं। तो इस सुख की प्राप्ति करने के लिए भी हमें विभिन्न प्रकार के हेतुओं पर निर्भर होने की आवश्यकता होती है। ज्यादातर दुख हमारे अज्ञानता के कारण ही उत्पन्न होते हैं। ये हमारे ज्यादातर क्लेश होने के कारण उत्पन्न होते रहते हैं। ज्यादातर अज्ञानता हमारी मिथ्या दृष्टि के कारण ही उत्पन्न होती है, या फिर हमारी सोच और विचार गलत होने के कारण हमारे अंदर दुख उत्पन्न होता है। तो मिथ्या दृष्टि को प्रमाणिक तरीके से सिद्ध नहीं किया जा सकता, जबकि जो सच्ची प्रज्ञा या प्रमाणित चीज को प्रमाणित किया जा सकता है। जो निरोध सत्य है उसे जानने के बाद अगर हमारे मन में किसी प्रकार की लालसा उत्पन्न हो कि इन कठिनाइयों से हम मुक्ति पा सकते हैं, तो उससे हमारे मन में एक लालसा उत्पन्न होती है कि अगर इसका अस्तित्व है तो इसे प्राप्त किया जा सकता है, और निरोध को प्राप्त करने से ही हमें सच्चे सुख की प्राप्ति होती है। जब ये मार्ग प्राप्त किए जा सकते हैं तो इनका अभ्यास करना चाहिए, क्योंकि ये सभी मार्ग जो प्राप्त करने की बात है तो ये अभ्यास करने से और उनके जो चार प्रकार के उपवेद हैं, हर सत्य का अपना एक विभेद है, उनको भी जानते हुए उनकी प्राप्ति की जा सकती है। और जहां तक दुख की बात है तो तीन दुख हैं, इनके बारे में चिंतन करना चाहिए। जैसे कि बुद्ध ने कहा कि हमारे संस्कार दुख हैं, उनसे मुक्ति पाने की कोशिश करनी चाहिए, उनके बारे में सोचना चाहिए। और जैसे कि दुख या परिवर्तन दुख, ये जो दो प्रकार के दुख हैं, उनको भी अच्छी तरह से जानना चाहिए। जैसे कि धातुओं की बात की जाए या भूमि की बात की जाए तो उसमें भी इस प्रकार का प्रावधान या अस्तित्व है कि किस प्रकार से एक समाधि से दूसरी समाधि में पहुंचा जा सकता है। तो भगवान बुद्ध के अनात्म के सिद्धांत में भी संस्कार दुख के बारे में जिक्र किया जाता है कि जो अनात्म का सिद्धांत भगवान बुद्ध ने कहा है, उसमें भी जो हमारे दुख हैं वो किस प्रकार से हैं, उसका व्याख्यान किया जा सकता है। जैसे कि जो आत्मा को मानने वाले हैं उनमें भी समाधि इत्यादि का अभ्यास किया जा सकता है और उसमें भी समाधियों के विभिन्न स्तर होते हैं। तो किसी चीज को प्रमाणित करने के लिए अगर हम चाहें तो शक्ति में प्रज्ञा के द्वारा या चिंतन में प्रज्ञा के द्वारा प्रमाणित की जाए तो वो संभव नहीं हो सकता। उसे प्राप्त करने के लिए हमें अभ्यास या भावना की आवश्यकता होती है। बिना भावना और अभ्यास के किसी चीज को प्रमाणित नहीं किया जा सकता। सिद्धांत के तौर पर अगर बात की जाए तो चार आर्य सत्य के अपने रूप हैं और फिर उनके चार चार वेद होते हैं। उनको अच्छी तरह से समझना चाहिए। आर्य सत्य को जानने के लिए जो क्रम बताया गया उनके चार प्रकार के क्रम हैं। उसी के आधार पर उनको विधिवत तरीके से जानना चाहिए और जो हमारे अनात्मा के सिद्धांत हैं उसे अच्छी तरह से समझना चाहिए। जो आत्मा को मानते हैं उसकी व्यवस्था किस प्रकार से है ये उनको जानने की कोशिश करनी चाहिए। उसके बाद हमारी अनुस्मृतियों को जानने की कोशिश करनी चाहिए। इन चार अनुस्मृतियों में जो सबसे पहले अनुस्मृति है या उनको स्मृति प्रस्थान भी कहते हैं, तो इसको जानना चाहिए कि जो हमारी काया स्मृति है, जब शरीर की अगर बात की जाए तो दुख के बारे में खासकर यहाँ की बात की जाती है, किस प्रकार से दुख उत्पन्न होता है ये जानना चाहिए। तो वेदना अनुस्मृति के समय जो हमारे अंदर सुख और दुख की अनुभूति होती है उसको जाना जा सकता है। जब हम किसी दुश्मन को देखते हैं तो हमारे अंदर क्रोध उत्पन्न होता है, तो क्रोध के समय भी एक प्रकार से दुख की अनुभूति होती है, तो वो भी एक प्रकार की वेदना है, उसको भी जानना चाहिए। इसके अतिरिक्त हमारे अंदर सुख की जो अनुभूति होती है तो उसको भी समझना चाहिए। तो बिना आसक्त हुए इन सबको समझना चाहिए। तो तीसरे प्रकार की जो अनुस्मृति है जिसे चित्त अनुस्मृति कहा जाता है, इसमें जितने भी पदार्थ हैं वो शामिल हैं। तो इसके अतिरिक्त जिसका रूप चित्त है, जिसका कोई रूप नहीं होता, उसके बारे में भी सोच विचार करना चाहिए कि किस प्रकार से हमारे मन या चित्त की स्थिति है, इसके बारे में विचार करना चाहिए। उस वक्त हमें ये सोचना चाहिए कि जो चित्त है वो किस प्रकार से परिवर्तित हो रहा है, तो शरीर और चित्त में किस प्रकार से अंतर है, उसमें विभेद है कि नहीं, या विभेद किस प्रकार से किया जा सकता है, इसके बारे में सोच विचार करना चाहिए।
क्योंकि जैसे कहा जाता है कि हमारा चित्त बहुत जल्द परिवर्तनशील होता है, बहुत जल्दी इसमें परिवर्तन देखने को मिलते हैं, बहुत सारे इसमें विचार होते रहते हैं, तो परिवर्तनशील के कारण ही इसमें विचार देखने को मिलता है। तो अबौद्धों की अगर बात की जाए तो उनके चित्त की भी स्थिति इसी प्रकार से है, क्योंकि हमारे चित्त में जब दुख होता है तब हम दुखी होते हैं, और ऐसा एहसास करना चाहिए कि जो है वो कहाँ पर स्थित होता है, किस जगह पर स्थित होता है। क्योंकि जब हमारा चित्त दुखी होता है तो उस समय हम कहते हैं कि मुझे दुख है, मैं परेशान हूं। तो उस प्रकार जो कि मैं की भावना है वो कहाँ पर स्थित है उसके बारे में जानना चाहिए, क्योंकि आसक्तियों के कारण मैं की भावना उत्पन्न होती है, उतना ही ज्यादा लगाव उत्पन्न होता है। जैसे कि हम कहते हैं कि मेरा शरीर है या मेरा मन है, तो इस प्रकार मेरा शरीर या मेरा मन अलग है और एक ही है या एक ही है। उनके रूप के बारे में भी, उनकी विशेषता के बारे में भी चिंतन करने की कोशिश करनी चाहिए। क्योंकि जहां तक चित्त को अगर खोजने की बात की जाए तो जो हमारी पांच प्रकार की इंद्रियां हैं, तो उन इंद्रियों में चित्त का अस्तित्व है कि नहीं, उसमें मैं की संभावना है कि नहीं, इनके बारे में जानना चाहिए। उसके अतिरिक्त जब हम नींद की अवस्था में हों तो उस समय में भी जो मैं और आत्म की बात कहाँ पर स्थित है इसके बारे में सोचना चाहिए। और जब हम जाग जाते हैं उस समय भी चित्त का रूप वही होता है, तो उस समय नींद और चित्त दोनों में आत्मा या मैं कहाँ पर है इसके बारे में जानना चाहिए। क्योंकि सोते समय और जागते समय दोनों अवस्था के कार्य की स्थिति अलग होती है। इसे हमें ठीक से समझने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि हमारे शरीर में सूक्ष्म और स्थूल दो प्रकार के चित्त होते हैं। इसलिए दोनों प्रकारों के चित्तों को समझने की कोशिश करनी चाहिए। और अगर हम मैं या आत्मा को ढूंढने की कोशिश करें तो चित्त में अगर आत्मा है या मैं है तो स्थूल और सूक्ष्म चित्त में उसे ढूंढने की कोशिश करनी चाहिए। जब इनको अच्छी तरह से ढूंढा जाए तो दोनों प्रकार के जो चित्त हैं उनमें देखने को नहीं मिलता है। तब जाकर पता लगता है कि अगर ये दोनों एक ही हैं तो उस समय एक अवस्था में होने चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता, जबकि चित्त का स्वभाव क्षणिक है, परिवर्तनशील है। तो चित्त की स्थिति होती है वो शीशे की तरह साफ होता है, लेकिन इसके अंदर क्लेश एक क्षणिक अवस्था के लिए होता है। धीरे धीरे वो नष्ट हो जाते हैं। और जैसा कहा गया कि हमारे चित्त की जो स्थिति है वो शुद्ध है, जो इसके अंदर बुराइयां हैं वो क्षणिक समय के लिए काले बादलों के समान स्थिर हैं, उनको नष्ट किया जा सकता है। तो इसकी जो प्रवृत्ति है वो स्पष्ट होती है, उसके बारे में हमें जानकारी रखनी चाहिए। तो इस तरह की बातें जो हमारी स्मृति वेदना की बातें कही गई, इसको ठीक से समझना चाहिए।
अगर हम इन बातों को ध्यान में रखते हुए उनका अनुसरण करेंगे तो जो निरोध मार्ग है उसे प्राप्त किया जा सकता है, निर्वाण को प्राप्त किया जा सकता है। अज्ञानता को नष्ट करने के लिए हमें धर्म अनुस्मृति की आवश्यकता होती है। इसके द्वारा हमारे जितने भी प्रकार के क्लेश हुए वो नष्ट हो सकते हैं। मैं यहाँ थाईलैंड का एक उदाहरण देना चाहता हूँ। जब मैं वहाँ पर गया तो वहाँ पर एक चित्र था जिसमें पहले जीवित व्यक्ति, फिर मरे हुए और फिर अस्थियों के, तो इस प्रकार के चित्र ये दिखा रहा था कि हमारे शरीर की किस प्रकार की अवस्थाएं होती हैं, क्या गति होती है, किस प्रकार की उसकी वास्तविकता है, उसको ये इंगित करता है। इसके अलावा ऐसा कहा जाता है कि हमारे शरीर में बत्तीस तरह की गंदगी होती है, तो उनका यहाँ जिक्र होता है कि किस प्रकार हम शरीर को महत्वपूर्ण मानते हैं, लेकिन उसमें जो गंदगियां होती हैं उसका क्या। तो इसके बाद जो स्मृति प्रस्थान को अच्छे से समझने की कोशिश करनी चाहिए। जैसे कि स्मृति प्रस्थान चार प्रकार के होते हैं। उसके बाद हमारे चार प्रकार के सम्यक प्रधान जो कि प्रयोग मार्ग के समय होते हैं, वो चार प्रकार के सम्यक प्रधान हैं जो पाप को उत्पन्न ना होने देने वाले। जिस प्रकार से चित्त है, रुचि पैदा करना, तो इस प्रकार का जो चित्त है वो पहले सम्यक प्रधान उसमें है और हमारा दूसरा कोई चित्त पैदा हो गया हो और विनाश के लिए हो, इस, इस प्रकार से हमें सम्यक प्रधान का उत्पादन करना चाहिए। और फिर तीसरा जो अनुत्पन्न है, जो उत्पन्न नहीं हुआ है, कुशल कर्म की उत्पत्ति करनी चाहिए और जो सम्यक प्रधान है उससे भावना के लिए रुचि उत्पन्न करनी चाहिए। और इसके बाद जो चार प्रकार के ऋषिपाद होते हैं कि छंद, समाधि, संस्कार युक्त दूसरा, वीर, शामाद और चित्त समाधि ऋषिपाद, इनको जानना चाहिए। इसके बाद जो पांच प्रकार की इंद्रियां होती हैं उनको जानना चाहिए। इनको जानने के बाद पांच प्रकार के कार्य के बल को भी जानना चाहिए। श्रद्धा बल, वीर बल, स्मृति बल, समाधि और प्रज्ञा बल। इसके अतिरिक्त जो ध्यान मार्ग के समय में जो बोधंग हैं उनको भी जानना चाहिए। इसके बाद जो आर्य अष्टांगिक मार्ग है जिसका दर्शन मार्ग के समय जिक्र किया जाता है या उसमें वर्गीकृत किए जा सकते हैं, तो इस प्रकार की जो बातें हैं ये बौद्ध लोगों के लिए परम आवश्यक हैं। जो सैंतीस प्रकार के बौद्ध पक्ष हैं उनको ठीक तरीके से जानना चाहिए। बिना इनको जाने जो आधारी बातें हैं आप उनकी जानकारी नहीं रख सकते। तो जैसा कि कहा गया कि अगर हम चित्त को वश में नहीं करेंगे तो दुख की प्राप्ति होगी, और चित्त को जब तक हम शुद्ध नहीं करेंगे तब तक हमें दुख की प्राप्ति होती ही रहेगी।
चित्त को वश में करने से ही हम सुख की प्राप्ति कर सकते हैं और ज़्यादातर ऐसा ही होता है कि हम अपने आप को बहुत ज़्यादा महत्व देते हैं या हमारे अंदर मैं की भावना बहुत ज़्यादा प्रबल हो जाती है, तो उस समय जब हमारे अंदर अहंकार या स्वार्थ की भावना ज़्यादा पैदा होती है तब दूसरों के प्रति द्वेष, घृणा पैदा होती है। उस समय हमारी मनोदशा अलग हो जाती है। इस समय जो हमारा चित्त होता है उसमें दुख उत्पन्न होता है या फिर विचलित होता है, तो अपने आप को ज़्यादा महत्व ना देते हुए अगर हम दूसरों को महत्व दें और दूसरों का सम्मान करें तो जो हमारा क्रोध या घृणा या द्वेष है वो कम रहेगा। इसके साथ ही हम ज़्यादा सुखी भी रह सकते हैं। वैज्ञानिक लोग भी ऐसा मानते हैं कि बार-बार गुस्सा होने से हमारा शरीर कमज़ोर होता है। वो बताते हैं कि किस प्रकार से क्रोध करना हानिकारक है, इसे हमें जानना चाहिए। जैसा कि सभी धर्मों का संदेश है कि लोगों में करुणा, मैत्री, प्यार उत्पन्न करना चाहिए, तो अगर सभी धर्मों का संदेश अगर ये है तो फिर हमें क्यों दूसरों के प्रति बैर या बुराई करनी चाहिए? हमें समझना चाहिए कि अगर हम क्रोध करेंगे तो हम अपने साथ-साथ दूसरों का भी नुकसान करेंगे। तो ये जो मूलभूत बातें हैं इन्हें ध्यान में रखना चाहिए। प्रेम, करुणा, मैत्री की बात किसी एक के लिए नहीं बल्कि सभी के लिए लाभदायक है, तो उसका हमें अभ्यास करना चाहिए, सोच विचार करना चाहिए। उदाहरण के तौर पर देखा जाए तो एक पौधे को हम सूर्य के साथ-साथ अच्छी खाद बीज देंगे तो उनका विकास भी अच्छी तरह से होगा, फूल पत्ती अच्छी तरह से विकसित होंगी। तो हम देख सकते हैं कि अनुकूल परिस्थिति में जो चीज़ विकसित होती है वो अच्छे से होती है। उसके प्रति अगर प्रतिकूल असर उस पर पड़े तो उसका विकास नहीं होता। हमारे शरीर के लिए भी अगर अनुकूल परिस्थिति रहे तो उसका विकास अच्छा हो सकता है, मन का विकास अच्छे से हो सकता है। तो अनुकूल परिस्थितियों का होना बेहद जरूरी है, क्योंकि हम सबके अंदर वेदना बड़े गंभीर तरीके से होती है, फिर चाहे सुखद वेदना हो या फिर दुखद वेदना, तो ये दोनों प्रकार की वेदनाएं हमारे अंदर होती हैं। क्रोध के वक्त हमारे शरीर के कार्य करने की क्षमता तेज हो जाती है। उस समय हमारे शरीर में जो रक्तचाप है वो ज़्यादा होने लगता है। उस समय लड़ाई झगड़ा करने की क्षमता प्रबल हो जाती है। तो ये जो क्रोध है ये एक तरह की हमारी प्रतिकूल परिस्थिति है। जैसा कि वैज्ञानिक लोग भी ऐसा मानते आ रही हैं कि क्रोध के समय हमारे शरीर के अंदर शारीरिक क्षमता बढ़ती है, फिर हम गलत कदम उठा बैठते हैं। तो सामान्यतः क्रोध को नष्ट करना चाहिए और हमारे अंदर क्रोध मिथ्या दृष्टि से उत्पन्न होता है। हमें ये ध्यान देना चाहिए कि मिथ्या दृष्टि के समय हमारा चित्त उसके अधीन ना हो। दुश्मन की बात करें तो उसके प्रति भी हमारी हमेशा यही सोच रहती है कि हमारा जो भी नुकसान हो रहा है उसका कारण यही है। तो ऐसे में हमें अपने सोच विचार में परिवर्तन करने की आवश्यकता होती है। शिक्षा समुच्चय में कहा गया है कि क्लेश का भी जो कर्म है वो चित्त को विचलित करता है। तो अगर हमारे चित्त में अगर क्लेश उत्पन्न हो जाए तो यह हमारे कुशल चित्त को भी विचलित कर देता है और फिर हमारे जो कर्म हैं वो चित्त के अनुसार बिगड़ जाते हैं। उस समय हमें दुख की अनुभूति कराता है। हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि हमारे मन में क्लेश उत्पन्न ना हो सके और मिथ्या धारणा पैदा ना हो सके। तो क्रोध के विपरीत प्यार है, तो इस प्रेम को दूसरों के साथ बांटना चाहिए। अगर दूसरों के साथ हम प्रेम दिखाएंगे तो इसके साथ-साथ हमारा दूसरों के साथ व्यवहार भी अच्छा होगा, उसके साथ हम अच्छी तरह से रह सकते हैं। तो इसके बाद जो छठा श्लोक है उसमें जिक्र किया गया कि ज्यादातर हम दुश्मन को नित्य मान बैठते हैं और जो भी हमारा नुकसान हो रहा है वो इसी की वजह से हो रहा है। हालांकि दुश्मन जो भी है वो भी बहुत सी हेतुओं के कारण बना हुआ है। तो हेतु जिस वजह से बनती है उसमें परिवर्तन होता है। तो हमें मानना चाहिए कि जिसे हम अपना शत्रु मानते हैं वो नित्य ना होकर अनित्य होता है। तो उसमें आंतरिक परिवर्तन की आवश्यकता है, मन में परिवर्तन करने की आवश्यकता है। श्लोक नंबर छह में कहा गया है कि अनाड़ी लोग नहीं जानते कि हम इस संसार से जाने वाले हैं, अर्थात ये वो मान लेते हैं कि हम संसार में हमेशा के लिए रहने आए हैं। जो इस चीज को जान लेते हैं कि संसार में क्षणिक समय के लिए हम आए हैं तो उनके झगड़े शांत हो जाते हैं, वो किसी से झगड़े या लड़ाई नहीं करते।
Sharnam Gacchami. Dhammam Sharnam Gacchami.